INBCN की खबर के बाद यवतमाल के दिग्रस शहर में सात सालों से बंद पड़ा कांजी हाउस यानी गधे घाट बीते महीने में दोबारा शुरू हुआ, लेकिन दिग्रस पालिका प्रशासन की लापरवाही से आवारा पशु और मवेशी खुलेआम घूमकर आतंक फैला रहे हैं और एक बार फिर से कांजी हाउस खाली पड़ चुका है। पेश है दिग्रस से हमारे संवाददाता जुबैर खान की ये रिपोर्ट।
सरकारी नौकरशाहों में काम को टालने, काम देरी से करने या फिर एक बार किए गए काम को दोबारा पलट कर न देखने का अनोखा हुनर पाया जाता है। दिग्रस नगर पालिका प्रशासन ने तो मानो इस हुनर में बड़ी महारत हासिल कर ली है। पालिका के अधिकतर अधिकारी और कर्मचारियों को जब तक जनता से जुड़ी समस्याओं का एहसास न दिलाया जाए, शिकायत न की जाए या फिर याद न दिलाई जाए, तब तक उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। वे अपनी लेट लतीफ़ी और बेफिक्री में डूबे रहते हैं। दिग्रस नगर पालिका को लेकर किए गए इस तंज यानी इस उपहास का कारण यह है कि इन दिनों शहर में श्री घंटी बाबा का सतहत्तरवां पुण्यतिथि महोत्सव के मौके पर यात्रा दिग्रस शहर में चल रही है और साथ ही आगामी दीपावली त्योहार के चलते शहर के बाजारों में चहल पहल बढ़ गई है। ऐसे में शहर की सड़कों पर, चौक चौराहों पर मवेशियों का डेरा यातायात में न सिर्फ बाधा उत्पन्न कर रहा है, बल्कि झुंड में घूमने वाले आवारा पशुओं के आतंक से राहगीरों में भय व्याप्त है। मालूम हो कि बीते दिनों यानी 8 अगस्त 2022 को INBCN news चैनल ने बीते सात सालों से बंद पड़े कांजी हाउस यानी गधे घाट के संदर्भ में खबर प्रकाशित कर बंद पड़े कांजी हाउस के नाम पर कथित रूप से ठेका चलाने वालों के फर्जीवाड़े को उजागर किया था। उप जिलाधिकारी वराड़े, मुख्याधिकारी धीरज गोहाड़ पाटिल सहित दिग्रस पालिका मुख्याधिकारी सुधाकर राठौड़ ने इस खबर को संज्ञान में भी लिया था, जिसके बाद बीते सितंबर माह में कांजी हाउस को दोबारा शुरू किया गया। लेकिन अब फिर से रास्तों पर, चौक चौराहों पर, बाजार की सड़कों पर आवारा पशु अपनी धाक जमाते नजर आ रहे हैं। फिर भी पालिका का स्वास्थ्य विभाग और बाजार विभाग दोनों बेसुध होकर लापरवाही की चादर ओढ़कर अनदेखी का सरकारी हुनर बेफिक्री से दिखाने में मशगूल है। यही वजह है कि सालों बाद खुला कांजी हाउस खाली पड़ा है और आवारा पशु मवेशी सड़कों पर कब्जा जमाए बैठे नजर आ रहे हैं। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।